स्त्री को आपने देखा, काम के विचार उठे, ये दुर्योधन की देन है। पुरुष को एक रोग हो गया आज, स्पर्मोहोरिया। बहुत लोगों को पता ही नहीं कि उनके जीवन में युद्ध चल रहा है। तो युद्ध तो होना ही है, सब लड़ रहे हैं जीवन में। योद्धा अगर नियम में नहीं रहेगा, मार दिया जाएगा। इस दुनिया को इस गीता की जरूरत है। एक अजीब सी वाइब है काशी में। अपने प्रति ईमानदार रहिए, ईमान वाले डरते नहीं। ये एक लाख करोड़ रुपए का डायग्राम है। आप पापी नहीं हैं। अगर समाज को पता चला कि आप भावुक हैं तो आप लूटे जाएँगे। जो भी ध्यानी होगा उसके पाँच पति होंगे। मेरा घर, मेरी गाड़ी, मेरी पत्नी, मेरा बच्चा, मेरा मेरा मेरा, मर गए। शुद्ध चंडाल भाई साहब, शुद्ध चंडाल, शुद्ध। भाई साहब, मैं आज आपको एक ऐसी चीज बताने जा रहा हूँ, और आज अगर आप वो चीज समझ गए, आज मैं आपको बड़ी आश्चर्यजनक बातें बताने जा रहा हूँ अगले श्लोकों में, शायद आपने नहीं सोचा होगा। मैं इस प्रोग्राम के माध्यम से सिर्फ और सिर्फ आपको सोच देना चाहता हूँ। जैसे पिछले बार हमने पढ़ा, पिछली बार मैंने आपको दुर्योधन के बारे में बताया, दूषित धन। आपने कभी सोचा दूषित धन? मैं दूषित धन सिर्फ परेशानी के सिवा कुछ नहीं देता, सिर्फ परेशानी, अनावश्यक बंधन। मेरा घर, मेरी गाड़ी, मेरी पत्नी, मेरा बच्चा, मेरा मेरा मेरा, मर गए। अर्जुन, अनुराग, प्रेम नहीं, भक्ति, स्नेह, अनुराग। भीम, भाव। भीम, भाव। मैंने आपको सोचने पे मजबूर किया। ये सब विराट, द्रुपद, अचल स्थिति, मैंने आपको सोचने पे मजबूर किया। आपने उठाई होगी गीता फिर से, उठाइए। इस देश को, इस दुनिया को इस गीता की जरूरत है। मुझे तो ये वाली ही समझ में आई।
और फिर से मैं गुरु महाराज को प्रणाम कर कर इस एपिसोड की शुरुआत करता हूं। गुरु महाराज से मैं आशीर्वाद लेता हूं। महाराज जी से मैं कहता हूं कि महाराज जी कोई गलती हो तो मुझे क्षमा कर दीजिएगा। अब आते हैं पांचवें श्लोक पर। यह है पांचवां श्लोक। धृष्ट केतुश्चान धृष्ट धृष्ट केतुस केतान काशीराजस वीरवान पुरुजित कुंती भोजस शैवश नरपुंगवा। पांचवा श्लोक। अब इन पांचवें श्लोक में जो बाकी महारथियों का नाम है, धृष्ट केतु, ये कौन है? ये दृढ़ कर्तव्य है। धृष्टद्युम्न क्या है? दृढ़ मन। दृढ़ मन, जिसका मन दृढ़ हो जाएगा, दृढ़ कर्तव्य। सुबह चार बजे उठना है, उठना है, नहाना है, नहाना है, सबसे पहले भजन करने बैठना है। दृढ़ मन ही दृढ़ कर्तव्य का निर्वहन कर सकता है। तो सजातीय शक्तियों में सिर्फ दृढ़ मन नहीं, दृढ़ कर्तव्य भी, ड्यूटी। फिर चेकितान, अगला योद्धा, बहुत इंपॉर्टेंट योद्धा चेकितान। चेकितान क्या करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट। अब जब हम शुरुआत करते हैं भजन की, अब मन की आदत है भागने की। जब आदमी पहली बार भजन करने के लिए बैठता है, एक मिनट, अरे ऐसा बिखरता है आदमी जब पहली बार बैठता है तो उसको पहली बार एहसास होता है कि वो अंदर से कितना खोखला है। पचास घंटे वो आंख खोल करके बैठ सकता है, पचास घंटे, पचास घंटे वो आंख खोल करके बैठ सकता है। लेकिन जब वो पहली बार पांच मिनट आंख बंद करके बैठता है, अरे भगवान, उसको लगता है खत्म। चेकितान क्या करता है कि जहां जहां इष्ट चित्त भागता है वहां से वापस पकड़ कर लाता है। पहला चरण ध्यान के खेल का यही है, ये भागेगा, आप बैठे ये भाग गया, बड़ी वाली बुआ वापस मकान में हिस्सा मांग रही, भागेगा।
भागेगा ये, मानेगा ही नहीं, क्योंकि ये जन्मों जन्मों से बाहर भागने का आदी है। आज थोड़ी दस दिन शराब पीने पर शराब की लत लग जाती है, जन्मों जन्मों से बाहर भागने का आदी है। बड़ी बुआ से हटेगा, मामा पे आ जाएगा कि सब लोग खड़ा रहे, सबका मिठाई दीन, हमें नहीं दीन, और जोड़ देगा। फिर आपको याद आएगा, अरे यार, फिर आप वापस आओगे, फिर ले जाएगा सक्तेशगढ़, महाराज जी के यहाँ गए थे, डांट के भगा दिए। फिर कहीं और, फिर कहीं और। ससुराल गए थे और ससुर जो है बड़े वाले साड़ू को पैंट कुर्ता दिए और हमको इक्यावन रुपया दिए। मानेगा ही नहीं, बाहर भागेगा, बाहर। और जब बाहर भागेगा तभी तो ये जिंदा रहेगा। अगर ये बाहर भागना छोड़ दे तो गुलाम हो जाए। और कौन मालिक गुलाम होना चाहता है? चेकितान क्या करेगा? चित्त को बाहर से खींच खींच के इष्ट में लगाएगा। तो धृष्ट केतुस कितान दृढ़ कर्तव्य के लिए बाध्य करेगा। चेकितान क्या करेगा? आपके मन को खींच खींच के इष्ट में लगाएगा। फिर काशीराज, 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 काया रूपी काशी, सारे साम्राज्य काया रूपी काशी में ही वह साम्राज्य है। काशी हिंदुस्तान का प्राचीनतम शहर काशी। कहते हैं काशी में मरने पे स्वर्ग मिलता है। निश्चित तौर पर हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी वहीं से सांसद हैं। काशी, दो चीजें वहां बहुत पसंद है मुझे। एक तो वहां के लोगों की अदा, पीछे से लाके टक्कर मार दी आपकी गाड़ी में, फिर देखे इसे, कहा बे अंदर है, दिखाई नहीं पड़ा, पीछे से कि भैया पीछे कहां देखे, बताए। अदा, इतनी मोहब्बत भी है। हमारे छोटे भाई हैं प्रशांत सिंह, डब्बू सिंह, डब्बू सिंह घर पहुंचे, साठ प्लेट रख दिए, तीस चालीस प्रकार की मिठाई, समोसा, ये वो। हमारे साथ जितने लोग गए थे कि भैया, अरे बोले ये यहाँ की लस्सी है, ये यहाँ का पेड़ा है, यहाँ की बर्फी है।
और दूसरा है काशी के रहने वाले भगवान। इसलिए आप काशी जब जाओगे ना, दो घाट, वैसे तो घाटों का शहर है, दो घाट बहुत फेमस है। एक मणिकर्णिका, मणिकर्णिका, यहां बैठ जाओगे एक दिन तो वैराग्य पैदा हो जाएगा। पांच सौ हजार लाशें एक साथ, दशाश्वमेघ, दसों इंद्रियों के खिलाफ अश्वमेघ, ध्यान, साधना, मणिकर्णिका। मैं पहले सोचता था कि यार बनारस, काशी को क्यों ऐसा कहते हैं कि वहां जो मरेगा स्वर्ग पाएगा। भैया मणिकर्णिका घाट पे पहुंचेगा, देखेगा सबकी शरीर जल रही है, हजार हजार शरीर, बस उसको एहसास हो जाएगा कि मृत्यु ही परम सत्य है। ये पैसा लेके भागने से कोई फायदा नहीं, चोरी करने से कोई फायदा नहीं, झूठ बोलने से कोई फायदा नहीं। और लगातार एक महीना अगर बैठ गया, तब दशाश्वमेघ, दसों इंद्रियों के खिलाफ अश्वमेघ, साधना, तपस्या, हरिश्चंद्र घाट, सत्य की आकांक्षा, और फिर गंगा मैया का आशीर्वाद। जिसके सर पर गंगा मैया ने हाथ रख दिया, सारे संत महात्मा गंगा सागर से वापस चलते हैं गंगोत्री की तरफ। यही तो जीवन की धारा है, यही तो तपस्या है कि सब छोड़ना पड़ेगा, सब भूलना पड़ेगा। ये जो physics, chemistry, Newton, Einstein, Bernoulli, भूल जाओ। अनलर्निंग काशी। हमारे एक मित्र हैं विशाल सिंह, बहुत प्यारे मित्र हैं, उनका वहां होटल है सिटी इन, मतलब जो रेलवे कैंट का स्टेशन उसके ठीक सामने। बेचारे बड़ा बर्दाश्त करते हैं मुझे। हम जब जाते हैं तो वहीं रुकते हैं उनके होटल में। बहुत उनको चेहरे से लगता है कि वो हमसे कहते हैं, कभी-कभी उनके चेहरे पे भाव आते हैं कि मास्टर बहुत शोषण कर रहे हो, लेकिन काशी का मोह छूटता ही नहीं। एक अजीब सी वाइब है काशी में, एक अजीब सी तरंग, ईश्वर का शहर, भगवान का शहर। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएंगे। काशी, काया रूपी काशी, यहीं पर सारा साम्राज्य है। यहां वैराग्य, यहां अश्वमेघ, दसों इंद्रियों के खिलाफ सत्य की आकांक्षा।
फिर पुरुजित, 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 अगला योद्धा पुरुजित, स्थूल, सूक्ष्म और कारण शरीर, इनर सेल्फ पर विजय दिलाने वाला पुरुजित। कुंती भोज, कर्तव्य से भव, कुंती भोज कर्तव्य से भव पर विजय दिलाने वाला कुंती भोज, कर्तव्य से भव पर विजय, भव सागर यहीं से तो आया, भाव नहीं भव, कर्तव्य से। जितनी साधना करते चले जाओगे चीजें समझ में आती चली जाएँगी, कुछ छोड़ना नहीं है। और साधना एक ऐसी चीज है, करते रहो, भजन खड़े हो भीड़ में कर रहे हो, चेकितान को अलर्ट रखो कि पकड़ लाना जब ये भागे बाहर, तो भीड़ में खड़े हो, भीड़ में कोई जरूरी थोड़ा कि सब जाके आश्रम में रहे। आश्रम डिसिप्लिन के लिए है। गए पंद्रह दिन रहे, डिसिप्लिन सीखी, गुरु लोगों से डांट खाए, महाराज जी लोग डांटे। जब भी बरचर सक्तेशगढ़ जाना, एक बात याद रखना, सब महाराज जी लोग किसी को बर्दाश्त नहीं करते हैं, कोई भी हो। वहाँ जहाँ साक्षात भगवान लोग रहते हैं उनके ऊपर क्या फर्क पड़ता है, ये डीएम है, कलेक्टर है, इंजीनियर है, फलाने हैं, प्रधानमंत्री, उनके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी उस आश्रम में जाइएगा, शिष्य बनकर जाइएगा, आपकी जो भी पदवी है उसको आश्रम के दरवाजे के बाहर रख के जाइएगा, तभी कुछ मिलेगा। कुंती भोज, कर्तव्य से भव पर विजय, सब सब कटेगा, सब। वो जो बार बार विचार भाग रहे हैं सब कटेगा। एक माला ले लीजिए, जेब में डाल लीजिए, माला पढ़ते रहिए, भजन करते रहिए, गुरु स्मरण करते रहिए। और नरपुंगवा, नरों में श्रेष्ठ शैव अर्थात सत्य व्यवहार, शैव अर्थात सत्य व्यवहार, अपने प्रति ईमानदार रहिए। ये आश्रम में, सिर्फ आश्रम में जाके मत दिखाइए कि मैं ये करता हूं, मैं ध्यान करता हूं, मैं माला पहनता हूं, मैं चंदा, अपने प्रति ईमानदार रहिए। आजकल का आदमी अपने प्रति ईमानदार नहीं है, तो सोचता मैं दूसरों को बेवकूफ बना रहा हूं।
आश्रम जाइए, गुरु महाराज को प्रणाम करिए, भागिए वहाँ, कोई जरूरी थोड़ी है यार हर आदमी जाके गुरु महाराज के सामने खड़ा होगा। जिसको ज्यादा जरूरत होगी उसको बुला लेंगे। सत्य व्यवहार। ये देखिए, दृष्ट केतुस कितान दृढ़ कर्तव्य, दृष्टधुम्न दृढ़ मन। दृढ़ कर्तव्य आप तभी कर पाओगे जब आपका मन दृढ़ होगा। चेकितान, मन बाहर भागेगा, ये उसे अंदर लाके इष्ट में लगाएगा, भजन में लगाएगा। फिर काशीराज, काया रूपी काशी, इस पे ध्यान दीजिए। बड़ा मैंने अपने इस काशीराज पर बड़ा अत्याचार किया, कभी खैनी खाई, कभी तंबाकू खाया, सिगरेट पी, शराब पिया, सब मल डाला हमने इस शरीर में। मैंने, मैं अपनी बात कर रहा हूं। यह मंदिर हमारा, इसमें कुछ भी डाल दोगे, कुछ भी। पुरुजित, सूक्ष्म, कारण शरीरों पे विजय दिलाने वाला। कुंती भोज, कर्तव्य, निरंतर कर्म, एक सेकंड भी रुकना नहीं चाहिए। और शैव, सत्य व्यवहार, अपने प्रति ईमानदारी। ये पांडवों के सेना के अन्य सेनापति हैं। फिर युधमन्युश्च विक्रांत उत्तमौजश्च वीरवान सौभद्रो द्रौपदेश सर्व एवं महारथा। युधमन्यु, ये अगला श्लोक बहुत शानदार। युद्ध मनुष्य विक्रांत उत्तमौजश्च वीरवान सौभद्रो द्रौपदेश सर्व एवं महारथा। भाई साहब, मैं आज आपको एक ऐसी चीज बताने जा रहा हूं जो मैं गुरु महाराज की कृपा से समझा, और आज अगर आप वो चीज समझ गए तो भाई साहब दोबारा नो रिटर्न बैक। इस देश का हर आदमी भगवान बनने की स्थिति में है। जो चेतना को पालेगा भगवान बन जाएगा, वो पैसे के पीछे क्यों भागेगा? जिसको जीव मिल गया वो निर्जीव के पीछे क्यों भागेगा? युद्ध मनुष्य, अगला योद्धा युधमन्यु। युधमन्यु, युद्ध के अनुरूप मन की धारणा, युद्ध के अनुरूप मन की धारणा।
बहुत लोगों को पता ही नहीं कि उनके जीवन में युद्ध चल रहा है। जिसको भी डायबिटीज हो गई, शुगर के पेशेंट से मिलिए, डायबिटीज सिर्फ वही लोग ठीक कर सकते हैं जो अध्यात्म के रास्ते पर चल रहे हैं, क्योंकि डायबिटीज ध्यान की बीमारी है। बहुत चारों तरफ लोग डायबिटीज खत्म करने का वादा कर रहे हैं। डायबिटीज एक तो अमीरों की बीमारी है ज्यादातर, क्रेविंग उठती, क्रेविंग, छुप के चावल खाते हैं लोग, छुप के मिठाई खाते हैं। तो युद्ध तो होना ही है, सब लड़ रहे हैं जीवन में, सब, हर एक आदमी, हर एक घर में जाकर देखिए, सब जगह इस वक्त लड़ाई चल रही है। क्यों? और सब परेशान है क्योंकि दुर्योधन के अधीन है। जान ही नहीं पा रहे कि वो दुर्योधन के अधीन है, दूषित धन के अधीन है। बाहर ले जा रहा, बाहर, मेरे पास घड़ी नहीं है, वो ओझा राडो की घड़ी लगाए है, ओझा फॉर्च्यूनर से चल रहा है, ओझा ने ये कर लिया। भैया कोई रोग ना हो किसी को, बढ़िया खाना मिले और परिवार में इज्जत हो, इससे बड़ी कोई खुशी ही नहीं है। वो आदमी मान ही नहीं रहा, अरे अरे ये तो ये कोई बात थोड़े है। युद्ध के अनुरूप मन की धारणा, विजातियों पर नजर होनी चाहिए। जैसे आप बाहर भागे, स्त्री को आपने देखा और आप रुक गए, ये दुर्योधन आपको प्रकृति की तरफ खींच रहा है, मैं युधमन्यु। फिर उत्तमौजा, जब आप उत्तमौजा, अगला योद्धा, ये भी बड़ा प्यारा योद्धा है। जब आपको ये चीजें दिखाई पड़ने लगेंगी और धीरे-धीरे ध्यान लगने लगेगा, आपने स्त्री की तरफ देखा और आप भागे और एक बैग आप अलर्ट हो गए और वाप-, वापस आए, खुद से माफी मांगी, अंदर ही अंदर उस स्त्री से भी माफी मांगी। तो उत्तमौजा मतलब शुभ आधार, शुभ की मस्ती।
आज देखो लोगों को, बादाम खा रहे हैं, बादाम घोल घोल के दूध में पी रहे हैं, अनार खा रहे हैं, सब पौष्टिक चीज खा रहे हैं, शरीर में जान नहीं है, क्योंकि ये दुर्योधन प्रति मिनट बाहर लेके जा रहा है। स्त्री देखी, काम के विचार उठे, हो गया रिएक्शन अंदर, बह गई शक्ति, पता ही नहीं। पुरुष को एक रोग हो गया आज, स्पर्मोहोरिया, प्रमेह, इसी की देन है दुर्योधन की। स्पर्मोहोरिया, स्पर्मोहोरिया, प्रमेह, पेशाब के रास्ते से धीरे धीरे धातु का विसर्जन, पुरुष के वीर्य का विसर्जन, उसे पता ही नहीं, उसे पता ही नहीं। कहता कि कमर में दर्द हो रही है, उदासी छाई रहती है, कमजोरी फील हो रही है, प्रमेह। और स्त्री को बीमारी हो गई ल्यूकोरिया। ये दुर्योधन की देन है, ये दुर्योधन की देन है। तो जब, जब ये उत्तमौजा, शुभ की मस्ती, जब धीरे धीरे अंदर परिवर्तन शुरू होगा। अब मैं जब अपने आप को पीछे देखता हूं कि Avadh Ojha चंडाल, शुद्ध चंडाल भाई साहब, शुद्ध चंडाल, शुद्ध Avadh Ojha शुद्ध चंडाल। लेकिन समाज क्या करता है, आपको पापी होने का अनुभव कि पापी है, कोई पापी वापी नहीं, अज्ञानी। जुड़ जाइए किसी गुरु से, रोशनी पैदा कर दे आपकी जीवन, शुभ की मस्ती। तो जब छोटी छोटी विजय मिलनी शुरू होती है तो मन प्रफुल्लित रहता है, खुश रहता है, वो उत्तमौजा है। फिर सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु, अभिमन्यु अभय, जब शुभ आधार आ जाता है तो मन भय से रहित हो जाता है। अभय मन, अभय। जब शुभ आधार आ जाता, लोग कहते नहीं कि भैया हम कोई नहीं डराई, कोई गलत, इसीलिए कहते हैं ना, इस्लाम क्या कहता है, ईमान, ईमान वाले कभी झुकते नहीं। यही, यही शुभ आधार, यही है ईमान। ईमान वाले डरते नहीं, अभय मन कि जब हमने बेईमानी नहीं की, चोरी नहीं की, झूठ नहीं बोला किसी से, तो क्यों डरे? लेकिन अभिमन्यु ये जो अभय मन है, अगर बिना चेतना के ये घुसा चक्रव्यूह में, मारा जाएगा। अभिमन्यु देखो घुस गया चक्रव्यूह में, कृष्ण साथ में नहीं है, चेतना साथ में नहीं है, मारा गया। ध्यान रूपी द्रौपदी, अद्भुत अद्भुत द्रौपदी ध्यान रूपी, किसकी बेटी? द्रुपद की। क्या बात है, गुरु महाराज जी की जय हो। द्रौपदी किसकी क्या है? ध्यान रूपी औरत है, औरत जो दूसरे में रत रहे, ध्यान रूपी। द्रौपदी ध्यान रूपी है। भाई कौन है? धृष्टद्युम्न, दृढ़ मन। पिता कौन है? द्रुपद। अचल स्थिति, अचल स्थिति किसकी होगी? जो ध्यान में डूबा होगा और जिसका दृढ़ मन होगा, उसकी अचल स्थिति हो जाएगी। वाह रे गुरु महाराज की जय हो। अचल स्थिति किसकी होगी? जिसकी बेटी ध्यान है और जिसका बेटा दृढ़ मन है, उसकी अचल स्थिति हो जाएगी। द्रौपदी ध्यान रूपी, ध्यान, द्रौपदी ध्यान रूपी। पांच पति हैं इसके। पहला युधिष्ठिर, दूसरा अर्जुन, तीसरा भीम, चौथा नकुल, पांचवा सहदेव। ध्यान रूपी औरत के पांच पति, जो भी ध्यानी होगा उसके पांच पति होंगे। युधिष्ठिर धर्म, जो भी ध्यानी होगा उसके पांच पति होंगे। धर्म, और धर्म बदलेगा नहीं। पृथ्वी सूरज के चक्कर काटती है, ये लॉ है, ये बदलेगा नहीं।
इस प्रकृति के जो नियम है, जिनको गुरु नानक देव जी हुक्म कहते हैं, नियम, लॉ, जैसे न्यूटन का लॉ है, ऐसे इस प्रकृति, नेचर का लॉ है। जो भी चीज धरती से फेंकी जाएगी वो नीचे की तरफ आएगी। गुरुत्वाकर्षण लॉ है और लॉ बदलेगा नहीं। अर्जुन अनुराग, प्रेम, भक्ति, स्नेह, तीनों का अनुलग्न। धनंजय, गुरु महाराज ने आगे बताया, धनंजय आत्मिक संपत्ति, दुर्योधन दूषित धन। तो हमको क्या बढ़ाना है? अर्जुन, धनंजय, यही है मेन वॉरियर। अर्जुन, भीम, भाव। अकेले तो मिटा दे ये। कितने लोग हैं इस संसार में, मैंने पिछली बार भी कहा कि भावुकता अगर अनाथ है तो मिटा दे। हर आदमी आपके पास रोते हुए आएगा, भैया ये हो गया, भैया वो हो गया। अगर समाज को पता चला कि आप भावुक हैं तो आप लूटे जाएँगे। नकुल नियम, योद्धा अगर नियम में नहीं रहेगा मार दिया जाएगा। कब उठना है, कब भजन करना है, कब नहाना है, कब खाना खाना है। ये थोड़ा ग्यारह बजे सुबह सो के उठे, फिर खाना खा लिए, बोले खाना खाने के बाद भजन कर लेंगे यार, चलो शाम को कर लेंगे, आज ठंडक बहुत है। और सहदेव सत्संग, तो दस पंद्रह दिन आश्रम में रह के आइए, थोड़ा डांट खाएँगे, हो सकता कोई बाबा ज्यादा नाराज हो, बाबा भी वहाँ कई तरह के हैं, कोई दो लाठी मारी दिया। वहाँ बाबा सब बाबा हैं, संत महात्मा हैं, कोई कबीर की तरह है, आक्रामक है, पाथर पूजे हर मिले तो मैं पूजू पहाड़, और कोई गुरु नानक देव जी की तरह है, शांत है। जो भी ध्यानी होगा उसके ये पाँच पति होंगे। पहला पति होगा धर्म। समझ में आएगा कि ये सब कुछ एक धर्म से बंधा हुआ है, कानून से। अनुराग आत्मिक संपत्ति है, धनंजय भाव, नियम, सत्संग। और जब ध्यानी इन पाँचों पतियों को वर्ण कर लेगा तो उसके पाँच पुत्र भी होंगे। वात्सल्यता, लावण्य, सहृदयता, सौम्यता और स्थिरता। क्या बात है। ये एक लाख करोड़ रुपए का डायग्राम है, एक लाख करोड़ मिनिमम। द्रौपदी ध्यान रूपी है। क्या बात लिख दी गुरु महाराज ने। ये खजाना कहां पड़ा हुआ था। और बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये पीछे extract from historical judgment of honourable high court Allahabad, मान्य है ये किताब। और गुरु महाराज कई सारे सम्मान से वर्ल्ड रिलीजियस पार्लियामेंट, विश्व गुरु की उपाधि, ये, ये historical judgment of Allahabad high court, ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है साहब। ये डायग्राम एक लाख करोड़ मिनिमम, जो भी ध्यानी है उसका पांच पति होगा। धर्म, अनुराग, भाव, नियम, सत्संग। अब तुम ध्यानी हो और बैठ गए दुर्योधन प्रवृत्ति के लोगों के साथ, सब खींच लेंगे तुम्हारा, सब खींच लेंगे, एक आध घूंट पिला भी देंगे। हमें कुछ नहीं होता यार भाई, ये सब खाओ पियो मौज करो, नहीं तो जीवन वो स-, स्वर्ग में भी तो शराब बहता है, ऐसे ऐसे तर्क देंगे। और साधना की आरंभिक स्थिति थोड़ा साधक कमजोर होता है, बह जाता है। नियम से चलिए, नियम से उठना है तो उठना है, भजन, खाना पीना सबका टाइम सुनिश्चित कीजिए। युद्ध में हैं आप, आप युद्ध में हैं। भाव जैसे जैसे उपलब्धि होती जाएगी भाव बढ़ता जाएगा। गुरु सबसे पहले तो गुरु के प्रति अनुराग, धर्म, और फिर ये पांच पुत्र पैदा हो जाएंगे, वात्सल्यता पैदा हो जाएगी। माँ बाप तो वात्सल्य, करुणा का भी एक उच्च रूप है। लावण्यता, सौंदर्य, सहृदयता, सौम्यता, वाणी में एक सरलता पैदा हो जाएगी, स्थिरता पैदा हो जाएगी। पांच पुत्र हैं ये। आपने गौर किया कभी? हैं?
आपने कभी गौर किया? ये एक लाख करोड़ का डायग्राम है। आप सब साधना करें, आप सब भजन करें, आप सबके जीवन में सुख शांति उपजे। कोई भी आपको दिक्कत हो आप सक्तेशगढ़ आश्रम संपर्क कर सकते हैं। आप बरचर आश्रम, सारे बाबा लोग, महाराज जी लोग वहां मौजूद हैं। आप किसी भी महाराज जी बाबा, दो चार पांच दस नाम मैंने आपको बता ही दिया। लेकिन आइए, मैं निमंत्रण देता हूं आपको। मेरी जिंदगी नर्क से बाहर निकली, नर्क से। तभी तो लोग परेशान हैं मुझे देख के। ए, ये गीता बतावत है, कुछ भी कर सकता है इंसान, बस गुरु की जरूरत है। वाल्मीकि, अंगुलीमाल, आप डरिए मत कि हम तो बहुत पापी हैं, हमसे बड़ा कोई नहीं रहा होगा, भैया हमारा भी उद्धार होगा सबका। आप पापी नहीं हैं। नहीं भैया बहुत दारू पी है जिंदगी में, कोई बात नहीं, अज्ञा-, अज्ञानता में पिया आपने, गांजा भी पिया, कोई बात नहीं, और भी बहुत बुरे काम किए, कोई बुरा काम नहीं किए। अज्ञान, विजातीय शक्तियां, आपको अपनी सेना का अंदाजा नहीं था, आप तो सेना विहीन थे, आपको पता ही नहीं था धृष्टद्युम्न आपके साथ नहीं है, आपका मन, आपको अपनी सेना का अंदाजा ही नहीं था, आप तो बिना सेना के खड़े हैं। और विजातीय शक्तियां, अज्ञान, धृतराष्ट्र कितना शक्तिशाली है, लास्ट में भीम को तोड़ने की स्थिति रखता है भाव को, अंतिम हमला भाव पे वही करेगा अज्ञान। दुर्योधन दस हजार हाथियों का बल है, स्त्री देखी बीस किलोमीटर पैदल चले गए, किसी ने चिकन पार्टी पे बुलाया, रात में दो बजे पहुंच गए, दारू पीने के लिए सुबह चार ही बजे से बैठे हैं। हम भी तो इसी रास्ते से गुजरे हैं। अब क्या क्या बताएं अपने बारे में। आइए आइए, अंधेरे से बाहर निकलिए, ध्यान साधना शुरू करिए, अपने सैनिकों को पहचानिए, अपने सेनापतियों को पहचानिए, धृष्टद्युम्न को पहचानिए, द्रौपदी को पहचानिए, अर्जुन को पहचानिए। आपकी भी सेना बहुत मजबूत है। और ये सारी सेना आपकी कौन तैयार करेगा? आपका गुरु।
हर कदम हर जगह आपके सामने खड़ा रहेगा। आइए आइए, जैसे मैंने अपने आप को उस कीचड़ से बाहर निकाला, अब मुझे समझ में आता है कि अध्यात्म का प्रतीक कमल क्यों है। कीचड़, हम सब कीचड़ में पैदा होते हैं। आइए, आवाहन कर रहा हूं सबका, हाथ जोड़कर आइए, इस दुनिया में मौजूद सभी, सभी जन, सभी, सभी जन, पूरे संसार को मैं गुरु भगवान स्वामी अड़गड़ानंद की तरफ से आमंत्रित करता हूं। आइए, उठाइए गीता फिर से और इन सब चीजों को देखना शुरू करिए। हरिओम, प्रणाम।